हेलो दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करेंगे income tax return के बारे में, आईटीआर फर्स्ट के बारे में। पिछला वीडियो मैंने बनाया था, उस वीडियो में थोड़ी जो आपने कमेंट किया है उसमें सुधार करके दोबारा मैं वीडियो बना रहा हूँ। जैसा कि आपको पता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है वो नई लॉन्च कर दी गई है, तो इसमें आपको कुछ नए फीचर दिए गए हैं, वो कैसे आप करोगे। पुरानी जो वेबसाइट थी और इस नई थी उसमें आपको काफ़ी फ़र्क मिलेगा। तो सैलरीड पर्सन के लिए आपको मैं आईटीआर फर्स्ट जो बता रहा हूँ वो आपको भरना बताऊंगा इसमें, और आप आसानी से बिना सीए की सहायता से भर सकते हो। और टैक्स सेविंग का भी मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप टैक्स सेविंग लीगल तरीके से आप कर सकते हो, वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप रिटर्न खुद फाइल कर सको। सबसे पहले आपको income tax India dot G O V dot in website पर आपको लॉगिन करना है, इस प्रकार से आना है। और यहाँ आने के बाद में अगर आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई ना दे तो होम पे आपको एक बार क्लिक करना है, ठीक है। होम पे क्लिक करने के बाद आप इस, इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें थोड़ा आपको नीचे ड्रैग करना है, ठीक है। यहाँ ड्रैग करने के बाद में इधर आपको जो दिखाई दे रहा है ये देखिए आप, इनकम ई फाइल रिटर्न्स। तो यहाँ से आप ई फाइल रिटर्न, चाहे आप टीडीएस रिटर्न फाइल कर रहे हो या फिर आपकी खुद की रिटर्न फाइल कर रहे हो, आपको यहीं से करना है, ठीक है। यहाँ आने के बाद में आपको ये आपसे परमिशन मांगेगा कि आपको एक नई वेबसाइट पे जाना पड़ेगा आईटीआर के लिए, तो इस पर आपको यस करना है। जैसे ही आप यस करेंगे तो आप एक अलग पेज पे चले जाओगे और आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। चलिए, यहाँ आने के बाद आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें आपको ऊपर जो राइट साइड के अंदर लॉगिन और रजिस्टर दिखाई दे रहा है। अगर आप पहली बार आईटीआर फिलिंग कर रहे हो और आपने पहले से रजिस्टर नहीं किया तो यहाँ से आपको रजिस्टर बटन पे दबा के रजिस्टर करना पड़ेगा, जिसका वीडियो हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है, आप देख सकते हो। और इस पे अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो आपको लॉगिन करना है। सबसे पहले आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने पे आप लॉगिन जो पेज है उस पर चले जाओगे। तो यहाँ आने के बाद में आपको लॉगिन के अंदर आपका जो है यूज़र आईडी मांगेगा। यूज़र आईडी आपका पैन नंबर होगा, और अगर आप टीडीएस फाइल कर रहे हो तो पैन नंबर होगा, और अदर अगर किसी प्रकार से फिलिंग कर रहे हो तो आधार नंबर या अदर आप कर सकते हो, ठीक है। तो आपको सैलरीड पर्सन के लिए मैं बता रहा हूँ, तो आपको पैन नंबर यहाँ पर एंटर करना है, ठीक है। यहाँ एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है, और जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको आगे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। आपको पासवर्ड एंटर करना है। नीचे नीचे जो आपको दिखाई दे रहा है इसमें आपको पासवर्ड एंटर करना है, और यहाँ पर आपको ऊपर जो है क्लिक करना है। एक बार क्लिक करने के बाद में पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है। पासवर्ड एंटर करते ही आप कंटिन्यू हो जाएंगे, और जैसे आप कंटिन्यू होंगे तो आप अपने लॉगिन में चले जाएंगे। यहाँ पर आपका लॉगिन आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ आने के बाद आपको ऊपर जो डैशबोर्ड के अंदर है आपका ऊपर नाम दिखाई देगा। इधर आपको डैशबोर्ड के अंदर e file authorise partner service pending ये इस प्रकार से दिखाई देगा, और इधर आपका टाइम पीरियड दिखाई देगा। अगर आप मान लो इस सेशन के अंदर आपका सेशन जो 40 मिनट का है इसके अंदर आप कोई वर्किंग नहीं करते हो तो ये ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो जाएगा, ठीक है।
तो अब आपको कुछ इसमें चेंजेस किया गया है। सबसे पहले जो आपको दिया गया है यहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, इसको आप चेंज कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो, ठीक है। ऊपर आपका पैन नंबर है, यहाँ इधर आपका आधार नंबर है, मोबाइल नंबर है और जीमेल एड्रेस है। और यहाँ जो है आपका सिक्योर अकाउंट के लिए ई वॉल्ट आप सिक्योर ई वॉल्ट कर सकते हो आधार से अटैच करके, तो वो आप कर सकते हो, ठीक है। अगर इसमें आपको अपडेट नहीं करना, डायरेक्ट आपको e-filling करना है तो आप e-filling पे जाएंगे। e-filling पे जाने के बाद में e-filling टैक्स रिटर्न है, इसमें सबसे पहले आपको इनकम टैक्स रिटर्न्स इस पर आप चले जाएंगे। यहाँ आने के बाद इस प्रकार से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें आपको असेसमेंट ईयर आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप करंट ईयर का भर रहे हो तो आपको 2021-22 करंट जो असेसमेंट ईयर है वो आपको भरना है, ठीक है। और नीचे आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। और आपको कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करोगे तो ये आपको फिलिंग मोड मांगेगा कि आप ऑफलाइन करना चाहते हो कि ऑनलाइन। तो अपन ऑनलाइन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन इस पर फिलिंग कर देंगे। ऑफलाइन उन लोगों के लिए होता है जो पहले से प्रिपेयर करते हैं एक्स एम एल फाइल, तो वो अपलोड कर देते हैं उसके लिए। जैसे ऑफलाइन पे करोगे तो यहाँ पे आपकी फाइल जो है वो अपलोड मांग लेगा, ठीक है। तो आपको ऑनलाइन करना है तो ऑनलाइन के लिए प्रोसीड कर देते हैं अपन। जैसे ही प्रोसीड करेंगे तो यहाँ एक और पेज आएगा। मैंने ऑलरेडी पहले कुछ कर रखा है, जिस प्रकार से आपको मैं दिखा दूँ कि आप स्टार्ट न्यू पे करके आप, आपको मैं बता देता हूँ एक बार। इस प्रकार से आएगा, इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे, इंडिविजुअल सेलेक्ट करके कंटिन्यू करेंगे और जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको कौन सी आईटीआर फिलिंग कर रहे हो वो आपको करना है और फिर आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है, ठीक है। प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपको इस प्रकार से नीचे आएगा वैलिड योर रिटर्न्स प्रीफिल्ड्स आएगा, कंफर्म रिटर्न आएगा। तो इस प्रकार से आपको करना है। यहाँ पर लेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। लेट स्टार्ट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर इस प्रकार से ऑप्शन मांगेगा। इस ऑप्शन में आपको taxable income for more than basic exemption limit, यानी एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा आपका टैक्स बन रहा है इसलिए आप भर रहे हो, या फिर आप सेक्शन 139(1 के तहत आप इसमें प्रोविज़न दिया गया है कि 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा अगर आपने खाते में अकाउंट करंट अकाउंट में आपने प्रीवियस ईयर के अंदर लेन देन किया है, या फिर आपने इसमें जो दूसरा दे रखा है एक्सपेंडिचर किया है 2 लाख रुपए ट्रैवल के अंदर फॉरेन कंट्री के अंदर, ठीक है। और ये तीसरा आपका है जो इंक्रीज जो है आपने एक्सपेंडिचर किया है 1 लाख रुपए तक का इलेक्ट्रिसिटी बिल के लिए पिछले साल में, या फिर दूसरा अगर अदर कारण होगा तो अदर कारण पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अपन इस पर ही क्लिक करेंगे, टैक्स से इनकम टैक्स मोर देन, ठीक है। इसको कंटिन्यू कर देंगे। जैसे ही इसको कंटिन्यू करेंगे तो कंटिन्यू के बाद में आप डायरेक्ट इस पर चले जाओगे, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूँ आगे कैसे आपको करना है, ठीक है। इसमें जो इंटरफेस चेंज किया गया है, इसमें यहाँ देखिए आप ऊपर कुछ इसको एक जगह कर दिया गया है, जिस प्रकार से पहले इसको स्प्रेडिंग था काफ़ी, वो एक जगह कर दिया गया। इसमें आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन, Gross total income, total deductions, tax paid और टोटल टैक्स लाइबिलिटीज़। इसके बारे में ये, ये पांच प्रकार के ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इसमें आपको सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप आपको कंटिन्यू करना है। सबसे पहले आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन क्लिक करेंगे तो उसके बाद में अगले में जाएंगे। मैंने इसको ऑलरेडी पहले से फिलिंग, फिलिंग कर रखा है, इसलिए आपको ऐसा शो हो रहा है। बाकी ये आपका हाइट से दिखाई देगा, आपको कुछ दिखाई नहीं। जैसे फर्स्ट क्लियर करेंगे सेकंड जाएगा, सेकंड क्लियर करेंगे थर्ड पे जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे इसको मॉडिफाई करना है, इसमें मैं आपको शो कर देता हूँ क्या क्या डिटेल आपको यहाँ पर शो होगी। सबसे पहले आपकी यहाँ पर डिटेल शो होगी, तो आपके जो है profile के अंदर जो नेम वगैरह आपने दिए हैं वो सारे नेम यहाँ पर शो होंगे। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल शो होगी नीचे। इसमें अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो एडिट का ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। यहाँ फिर आपको सेलेक्ट करना है, आपको स्टेट गवर्नमेंट, central government या अदर एम्प्लॉय है किसी प्रकार के, तो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद में आप कंटिन्यू आपकी जो फिलिंग कर रहे हैं बिफोर ड्यू डेट, तो आपको एक सौ उनतालीस वन सेक्शन आपको फिलिंग करना है, ठीक है। और अगर आप फाइल कर रहे हो रिस्पॉन्स नोटिस अगर कोई मिला है आपको, तो आपको फिर इसको क्लिक करना होगा, ठीक है। और फिर आपको नीचे इसमें रिसिप्ट नंबर वगैरह, ओरिजिनल नंबर वगैरह सब डालने होंगे, ठीक है। इसमें ये ध्यान रखना ये आपको कि इस, इसके अंदर जो प्रीफिल्ड डाटा आएंगे उसको चेंज आप अगर आप करते हो, जैसे ये तो पर्सनल डिटेल आप कर सकते हो, लेकिन अगर आपको टैक्स से रिलेटेड आगे जो आने वाली है उसको चेंज करोगे तो आपको उसके लिए मतलब प्रॉपर आपके पास प्रूफ होने ज़रूरी होते हैं। नीचे बैंक डिटेल आएगी, इस बैंक डिटेल के अंदर जैसे आप यहाँ पर पहले ये ऑलरेडी ऐसे मतलब अनसेलेक्टेड आएगा, तो यहाँ पर आप अगर दूसरा अकाउंट ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर ऐड कर सकते हो, और नहीं तो आप पुराना अकाउंट है आप चेक करना चाहो यहाँ से व्यू कर सकते हो, एडिट कर सकते हो और ये इसको आप मतलब अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अप्लाई करने के बाद नीचे आपको ये आप क्लियर कर चुके हो, उसके बाद में आप कंफर्म कर देंगे इसको। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप पे आप ऑटोमेटिकली नेक्स्ट स्टेप पे आप आ जाओगे। यहाँ नेक्स्ट स्टेप आपके सामने ओपन हो जाएगा, ग्रॉस टोटल इनकम। ये बहुत महत्वपूर्ण जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे आपको आने के बाद में यहाँ पर ग्रॉस टोटल जो है उसमें सबसे पहले आप जो देख रहे हो इसमें आपका एग्जाम्पशन के बारे में बात कर रहा है। तो एग्जाम्पशन में जैसे कि इसमें कह रहा है कि सबसे पहले आप इस एग्जाम्पशन के लिए आपके लिए लागू है या नहीं है। ये एग्जाम्पशन जो है, ये एग्जाम्पशन आपका HRA से एलिजिबल है कि हाउस रेंट में आप एलिजिबल के लिए येस या नो कर सकते हो, या फिर आप इस एग्जाम्पशन के अंदर आप स्पेशल जो दूसरा आपका जो सेक्शन टेन, ठीक है, इसमें सारा लिखा हुआ है। सबसे पहले वाले के अंदर लिखा हुआ है travel on tour and transfer maintenance uniform के लिए लिखा हुआ है। दूसरा है special compensatory allowance and children education allowance, hostel allowance वगैरह, उसके लिए आपको करना है। और ये नॉर्मली किसी के लिए नहीं होते हैं, बहुत ही रेयर पर्सन होते हैं उनके लिए होते हैं। उसके बाद में आपका हाउस रेंट का आ गया। हाउस रेंट के लिए होगा टेन थर्टी ए, ठीक है, रूल, जिसमें आप अगर हाउस रेंट क्लेम एग्जाम्पशन के लिए अगर आप क्लेम एग्जाम्पशन करना चाहते हो तो यस करेंगे। उसके लिए प्रॉपर आपको रूल चाहिए, जो रूल आपको पढ़ने ज़रूरी होते हैं, ठीक है। और अगर रूल आप पढ़ना चाहते हो इससे रिलेटेड तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ जाके आप कर सकते हो। उसके बाद में क्लेम एग्जाम्पशन और लीव ट्रेवल के लिए दिए गए। तो अगर ये सारे जैसे नीचे लास्ट वाला दिए, are you eligible claim any other exemption from salary income, salary income से और कोई एग्जाम्पशन चाहते हो तो उसके लिए यस करना है। और इनको अगर आप स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो क्वेश्चन को और कंटिन्यू कर सकते हो, ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट भी नहीं है। फिर इसके बाद में आगे आप बढ़ेंगे, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, चलिए यहाँ आने के बाद में आपको इधर जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इसमें आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसमें आपको इनकम सैलरी के बारे में यहाँ पर प्रदर्शित करना है, ठीक है। इसके लिए आपको फॉर्म 16 चाहिए। फॉर्म 16 के साथ साथ आप 26 ए एस के अंदर भी चेक कर सकते हो कैसे करेंगे। तो उसके लिए आपको यहाँ पर 26 ए एस में जैसे आप जाके यहाँ पर इधर ऑप्शन मिलेगा आपको, मैं उसका वीडियो अलग से बता दूँगा आपको, तो उसमें जाके आप इसमें वेरीफाई भी कर सकते हो। तो ये 26 ए एस या फिर आपका फॉर्म 16 इसमें, ठीक है। फॉर्म 16 जो है वो आपका इस प्रकार से शो होगा। इसमें आपको टोटल इनकम यहाँ पर शो होगी। पार्ट बी दिखा रहा हूँ मैं। पार्ट ए के अंदर इसमें दो पार्ट होते हैं। पार्ट ए जो कि आपका टैक्स डिडक्टर द्वारा टैक्स काटा गया है वो क्वार्टर का यहाँ पर शो होगा, यहाँ दिखाएगा। और पार्ट बी के अंदर, पार्ट ए के अंदर जो राशि होती है, ये वाली जो टोटल इनकम होती है वो पेड क्रेडिट, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि टोटल आपको पार्ट बी के अकॉर्डिंग दिखाई दे, ठीक है। और पार्ट बी जो होता है उसमें आपकी सैलरी की टोटल होती है, आपने ग्रोस सैलरी कितनी उठाई, कितना एग्जाम्पशन लिया, क्या क्या आपने डिडक्शन किए, वो सारा यहाँ पर शो होगा। तो यहाँ आप देख रहे हो कि सात लाख है, जैसे इक्यासी हज़ार छः सौ बावन रुपये इसमें टोटल टैक्सेबल इनकम है। इस पर मैं छूट के बारे में बताऊँगा कि कैसे लीगल तरीके से आप छूट पाके और टैक्स को जीरो करोगे। तो इसमें जैसे आप यहाँ पर एडिट बटन दिया हुआ है, इस पर आप जाओगे, यहाँ पर एडिट करोगे, जैसे एडिट पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। और यहाँ आप देख रहे हो इसमें आपको टोटल जो भी फॉर्म 16 के अंदर अकॉर्डिंग जैसे सेक्शन लिखे गए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको एंटर करते जाना है। यहाँ अगर ऑलरेडी प्री फिल डाटा आ रहा है और वो आपके फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग अगर ए, मतलब मैच कर रहे हैं तो आपको फिर चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अगर अगर मैच नहीं कर रहे तो आपको चेंज करना है, ठीक है। इसमें डाटा प्री फिल्ड जो आ रहे हैं उसको चेंज करने से पहले आपको ये देख लेना है कि आपके पास प्रॉपर प्रूफ है उससे रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद में ये ऑटोमेटिकली आएगा, यहाँ पर पचास हज़ार स्टैंडर्ड डिडक्शन और नीचे आपकी सैलरी की टोटल आ जाएगी ये, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जैसे ये सेक्शन देख रहे हो अलग अलग, इस सेक्शन नॉर्मली किसी के लिए लागू नहीं होती हैं। जिस प्रकार से आपका स्टैंडर्ड डिडक्शन के बाद में इंटरटेनमेंट अलाउंस है और प्रोफेशनल टैक्स अलाउंस है, इसको आप सेव करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और नेक्स्ट पे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो जैसे नेक्स्ट पे आएंगे तो नेक्स्ट से आने के बाद में आपको ये कुछ ऑप्शन और ओपन हो जाएंगे आपके आगे। और यहाँ जैसे नीचे आप देख रहे हो इसमें हाउस प्रॉपर्टी का आएगा। अगर हाउस प्रॉपर्टी आपके लिए एलिजिबल है यानी हाउस प्रॉपर्टी में आपका किसी प्रकार का रेंट आ रहा है या फिर आप हाउस प्रॉपर्टी में मतलब आपको इनकम हो रही है तो आप यहाँ से इसको ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ ऐड करेंगे तो यहाँ पर इस ये ऐड हो जाएगा। इस प्रकार से आपको ऐड करना होगा, ये ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाते हैं, ठीक है। अब हाउस प्रॉपर्टी में आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड है कि लेट आउट है कि डीम्ड है कि किस प्रकार की है वो आपको करनी है, ठीक है। अपने लिए लागू नहीं है तो इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो आपका आता है income from other sources. Income salary के अलावा अदर सोर्सेज से इनकम अगर आपकी हो रही है तो वो यहाँ पर आपको एंटर करनी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और अदर सोर्सेज के अंदर किस किस प्रकार की इनकम है वो आपके सामने यहाँ देखिए, इसमें कुछ क्वेश्चन है। तो इसमें आपका देखो एक तो सेविंग अकाउंट का है, interest on income tax saving bank account in India, तो इसके बारे में पूछा गया है। तो इसमें सेविंग अकाउंट के अंदर अगर आपका इंटरेस्ट आ रहा है वो दस हज़ार रुपये तक का आपका इनकम टैक्स से बेनिफिट आप पे एग्जाम्पशन ले सकते हो। और फिर बैंक और पोस्ट ऑफिस का दिया गया एग्जाम्पशन का, और फिर आपका नीचे फैमिली पेंशन का भी दिया गया है इंटरेस्ट फ्रॉम इनकम टैक्स और एनी और डिविडेंड, इस प्रकार से दिए गए। और अगर ये आपके लिए मतलब एलिजिबल नहीं है, जैसे मेरे बेस पे ये एलिजिबल नहीं है तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ, ठीक है, और मैं आगे बढ़ता हूँ। फिर आगे नेक्स्ट जो पॉइंट आता है उसमें एग्जाम एग्जाम्प्ट इनकम के बारे में इंफॉर्मेशन मांगेगी ओनली रिपोर्टिंग पर्पज़ के लिए, तो इसको आप कंफर्म करके कंटिन्यू कर दें और आगे बढ़ जाएं, ठीक है। जैसे आप कंफर्म करके कंटिन्यू करके आगे बढ़ेंगे तो आपको ये जो सेकंड ऑप्शन है आपका टैक्स डिडक्शन का, वो आपके सामने ओपन हो जाता है। इस टैक्स डिडक्शन के अंदर आपको कुछ क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे जिसमें डिडक्शन से रिलेटेड आपको सबसे पहला जो क्वेश्चन किया जाता है वो किया जाता है कि are you eligible for deduction of donation paid, तो आपको यस करना है अगर डोनेशन पेड किया है आपने, और अगर आप राजस्थान गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो तो आपको यस करना है क्योंकि आपने कोरोना सीएम फंड के अंदर आप पैसा जमा कराया उसका रिलीफ कैसे लेंगे अस्सी जी के तहत, तो उसके बारे में आपको बताएंगे इसमें। फिर डोनेशन ऑफ साइंटिफिक रिसर्च में अगर आपने रूरल डेवलपमेंट वगैरह में किया है तो उसके लिए अलग है, और फिर नीचे जो है अस्सी जी जी की जो क्लेम डिडक्शन है वो आपका अलग है, ठीक है। और यहाँ जो है सेक्शन अस्सी के तहत आपने अगर एग्जाम्पशन लिया है, यानी सभी लेते हैं जिसमें आपका provident fund in life insurance premium, तो यहाँ ये एग्जाम्पशन आपको यहाँ पर जैसे इसमें प्रोविडेंट फंड का, लाइफ इंश्योरेंस का और पीपीएफ के लिए है, five year tax saver fix deposit के लिए भी आपका दिया गया है, तो यहाँ पर आप टोटल यहाँ पर भरेंगे, ठीक है। और फिर आपके पास में यह कि do you agree with your information, तो ये आपको यस करना है। एस ई सी सी डी जो है आपकी एन पी एस से एम्प्लॉय से रिलेटेड है, जिसमें आपके एम्प्लॉयर जो है वो आपको जितना टैक्स आप मतलब आप एन पी एस अपनी कटवाते हो उतना ही एम्प्लॉयर आपका एम्प्लॉयर आपका इसमें मतलब जमा कराता है तो वो आपके जैसे S C C C D one ये आपको दिखाई दे रहा है और S C C C D two जो होता है वो आपका एम्प्लॉयर का होता है, ठीक है। तो ये एम्प्लॉयर वाला आपको यहाँ पर फिलिंग करना है, ठीक है। तो आपको यस कर देना है यहाँ पर। और फिर आपको नीचे जो है, नीचे आएंगे ये सारे जो आपके लिए कौन सी एलिजिबल है वो ऑप्शन देखने हैं। नीचे आपके लिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए are you eligible claim any other deduction, तो आपको यस करके और यहाँ पर भी आपको भरना है, ठीक है। तो यहाँ क्या भरना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ पर टैक्स सेविंग का जो मेन है वो यहाँ पर है। एस ई सी सी जो है पेमेंट है रेस्पेक्ट पेंशन फंड है, तो आप टोटल यहाँ पर भी भर सकते हो और ऊपर अगर आपने भर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। S C C C D one जो है कंट्रीब्यूशन ऑफ पेंशन जो है central govt या गवर्नमेंट स्कीम के तहत आपको जो मिलता है तो वो आपको यहाँ पर आपने एंटर कर दिया। अब इसमें ये देखिए आप, यहाँ पर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे कि ये जो पेंशन फंड का S C C C D one इकहत्तर हज़ार दो सौ बानवे रुपये मैंने किया, ठीक है। और इसमें एस सी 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 के तहत जो आपने पेंशन फंड का जो कंट्रीब्यूशन किया वो आपने किया था टोटल जो है वो एक लाख है ये तैंतीस हज़ार दो सौ बीस रुपये। अब इसमें जो है ये राशि और ये राशि दोनों अगर आप राशि ऐड करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए से ज़्यादा हो रही है। डेढ़ लाख रुपए आपको पता है कि एस सी सी में आप सेक्शन के अंदर आपको डेढ़ लाख रुपए तक का ही आपको एग्जाम्पशन छूट मिलती है। तो इसके अलावा जो राशि आपको बची है डेढ़ लाख के अलावा, वो राशि आप यहाँ पे एन पी एस की केवल ये ध्यान रखना, यहाँ पर एन पी एस की जो राशि है, यहाँ पर जो राशि है इस राशि को आप दो भागों में बांट दो। इस राशि को दो भागों में बांटने के बाद में आप जहाँ तक डेढ़ लाख रुपये रहे वो राशि इसी में रखो और इसके अलावा ऊपर की राशि है वो अस्सी C C D one B में लिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर आप छूट ले सकते हो। तो इसी प्रकार से मैंने इसको डिवाइड कर दिया है। यहाँ पर जो अस्सी सी सी डी वन के अंदर सोलह हज़ार सात सौ पचास अस्सी रुपये होने पर ये राशि डेढ़ लाख रुपये हो जाती है और बाकी राशि मैंने अस्सी C C D one B के अंदर ले ली है। तो ये आप इस प्रकार से ले सकते हो। तो यहाँ पर फिर आपको अतिरिक्त पचास हज़ार रुपये तक की छूट अतिरिक्त मिल जाएगी। इसमें चौवन हज़ार पाँच सौ बारह में से पचास हज़ार की अतिरिक्त आपको छूट मिल जाएगी, एक्स्ट्रा छूट। और फिर वो छूट आप दो लाख हो गया। उसके अलावा ये जो आपने ऊपर S C C C D one two भरा था आपने, वो आपका एग्जाम्पशन अलग से है, वो क्योंकि एम्प्लॉयर का एग्जाम्पशन होता है ये वाला, तो ये आपको ऑटोमेटिक छूट मिलेगा। इस, इस प्रकार से आपको मतलब दो लाख सत्तर हज़ार इकहत्तर हज़ार की छूट मिल गई और अस्सी जी के तहत आपको अलग से छूट मिलेगी, ठीक है। ये आप कंटिन्यू करेंगे, इसको फिलिंग, फिलिंग करने के बाद कंटिन्यू करेंगे। कलिंग यहाँ पर कंटिन्यू करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप है इस, इस प्रकार से आपके सामने ऑप्शन ओपन होंगे। इसमें आपको अस्सी जी के बारे में अस्सी सी का पूरा ऊपर डाटा आ जाएगा, नीचे अस्सी सी सी डी वन का आ जाएगा जो कि आपने इसको स्प्लिट किया था दो भागों में, और अस्सी जी का यहाँ पर आएगा, ठीक है। अस्सी जी का जो आएगा इसको मैं एक बार एडिट करके आपको बता देता हूँ। अगर आप गलत एंट्री कर रहे हो तो इसको डिलीट भी करके आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो इसमें जैसे अगर राजस्थान गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो आप, तो यहाँ पर आपने राजस्थान कोरोना फंड के रूप में आपने ये राशि जो दी थी ये सौ परसेंट है आपकी डोनेशन टैक्स फ्री है, ठीक है। तो ये राशि आपको यहाँ पर ऐड करनी है। तो इस राशि को आप ऐड करेंगे तो सबसे पहले आपको पैन नंबर मांगेगा, ठीक है। तो इसमें आपको मैं एक बार एडिट का ऑप्शन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर एडिट करता हूँ और एडिट करने के बाद में इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे। तो आपको यहाँ पर ये सेलेक्ट जो करना है, इसमें कुछ ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, विदाउट क्वालिफाइंग लिमिट और 50% डिडक्शन विदाउट 50% वाला जो है वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। जैसे ज्ञान संकल्प पोर्टल में आपने पैसा अगर जमा कराया है तो इसमें 50% डिडक्शन का क्वालिफाई लिमिट का होगा, ठीक है, विदाउट क्वालिफाई लिमिट, यानी कि लिमिट नहीं है इसमें कितने पैसा आप जमा करा सकते हो। तो ये चार प्रकार के ऑप्शन आपके सामने है। तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर आपको पैन नंबर है वो अच्छी तरह से आप देख लो यहाँ पर। तो इसको मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ आप देखें जो आपका पैन नंबर डोनी का ये है, आपका यहाँ पर नेम लिखना है जो आपको लिखना है, राज ये इस प्रकार से लिखना है और इसका एड्रेस वगैरह पूरा आप यहाँ से एक वीडियो को पॉज करके देख सकते हो, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपको दो यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे, डोनेशन इन कैश और डोनेशन अदर मोड। तो आपको अदर मोड करना है क्योंकि कैश में जमा नहीं कराया आपने, अदर मोड सैलरी से डिडक्ट करवाए हैं, तो आपको यहाँ पर एंटर कर देने हैं और फिर आपको सेव कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ से सेव कर देंगे। अगर और कोई ऐड करना चाहो तो फिर आप आगे इसको ऐड भी कर सकते हो, ठीक है। ऐड अनदर है तो आप इसको ऐड अनदर भी ऐड कर सकते हो। जैसे आपने ज्ञान संकल्प पोर्टल में और दोनों में कराए हैं तो दोनों का भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो और फिर आप नेक्स्ट पे चले जाएँ। अगर आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस करा रखा है तो अस्सी डी के तहत आपको छूट मिलनी है, तो आप हेल्थ इंश्योरेंस में आप दस हज़ार रुपये तक का मतलब छूट पा सकते हो। तो इसमें कोई अगर आपने एक्स्ट्रा पॉलिसी ले रखी है तो यहाँ से आप छूट पा सकते हो। S C C C D two इसमें आपका आ, मैंने अभी बताया था आपका कंट्रीब्यूशन जो है गवर्नमेंट आपको आपके एन पी एस का जमा कराती है वो आपको लेना है। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली है, आपको जितना भी टोटल डिडक्शन हो चाहे आपका इनकम हो, टोटल ग्रॉस सैलरी जो मिल रही है वो आपकी इनकम होती है, तो उसके आधार पर आपको इनकम टैक्स कैलकुलेशन करना है। और S C C C D one भी जो है आपका पचास हज़ार एक्स्ट्रा छूट वाला एन पी एस, केवल ये एन पी एस कार्मिकों के लिए है, तो आप इसमें पचास हज़ार रुपये, जैसे चौवन हज़ार रुपये पाँच चौवन हज़ार पाँच सौ बारह रुपये का एलिजिबल था, मैंने जो इसको स्प्लिट करके आपको दिखाया था, तो पचास हज़ार रुपये तक की यहाँ पर छूट मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि अस्सी के तहत अलग से जैसे सेक्शन अलग अलग बटे हुए हैं जो आपके मोस्टली, जैसे ये आपको देखिए इन इंटरेस्ट सेविंग अकाउंट का है और आपका donation scientific research and rural के लिए है, तो आप इस पर ऐड कर सकते हैं। और कोई डोनेशन है तो आपको ऐड कर सकते हैं इस प्रकार से। मोस्टली मैंने अमूमन जो डोनेशन जो अपन करते हैं वो मैंने आपको बता दिया, इसको आपका कंफर्म करना है। कंफर्म करने पे नेक्स्ट स्टेप पे आप चले जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप पे आने के बाद यहाँ आगे नेक्स्ट जो आएगा आपका स्टेप है वो आएगा टैक्स पेड का।
ठीक है, जो आपने टैक्स पेड किया वो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। अगर ये टैक्स पेड यहाँ पर आपका शो नहीं होता है, यानी कि आपका फॉर्म 16 के अंदर जो टैक्स आपने आप जो जमा कराया था आपको टीडीएस से, जो आपके एम्प्लॉयर के थ्रू, वो आपको यहाँ पर डायरेक्ट शो होगा। और यहाँ से फिर आप व्यू योर जो फॉर्म सोलह ए एस देख सकते हो। अगर ये आपका मैच नहीं खा रहा है फॉर्म सोलह के अकॉर्डिंग तो ये चेंजेबल नहीं है। इसके लिए आपको फिर क्या करना पड़ेगा, ये पूरे सो डिटेल आप देख सकते हो कि आपने किसके थ्रू टैक्स डिडक्टर जो कौन कौन है, आपके दो भी, एक से ज़्यादा भी टैक्स डिडक्टर हो सकते हैं। अगर एक से ज़्यादा टैक्स डिडक्टर आप ऐड करना चाहोगे यहाँ पर, तो फिर आपको यहाँ पर अनदर टैक्स ये ऐड कर सकते हो, ठीक है। अगर इसमें शो नहीं हो रहा है तो ये आपको, अगर यहाँ ये टैक्स आपका बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा, फिर इसके लिए आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को मेल करना होगा, जिसका आपको छब्बीस एस का स्क्रीनशॉट लेके और आपका फॉर्म सोलह का स्क्रीनशॉट लेके और साथ में आपकी प्रॉब्लम लिखते हुए आपको स्क्रीन मतलब इनकम टैक्स की जो मेल एड्रेस है उस पर आपको करना होगा। मेल एड्रेस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ जाके आप मेल कर सकते हो। इसके अलावा जो है income tax other than salary, अगर आपने इनकम टैक्स जमा कराया तो यहाँ पर आपको शो होगा। अगर आपने जमा करा रखा है और नहीं शो हो रहा तो आप ऐड भी कर सकते हो, फिर आपका क्रॉस चेक होगा। और नेक्स्ट ईयर से, जैसे नेक्स्ट ईयर में आप करोगे तो ये ऑटोमेटिकली वेबसाइट रनिंग सही तरह से कर जाएगी, तो आप देख सकते हो उसमें, ठीक है। इसके अलावा नीचे जो है एडवांस टैक्स का अगर आपने कुछ किया है तो वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और टैक्स पेड का टोटल यहाँ पर आ जाएगा और फिर आप कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद आप यहाँ पर है आपका टैक्स लाइबिलिटी जो है टोटल वो आपकी लास्ट पे यहाँ पर आ जाएगी कि कितनी टैक्स आपको यहाँ पर भरना है, ठीक है। तो जैसे कि जीरो टैक्स हो गया, मैं आपको पहले बता रहा था टैक्स से जीरो पेड करने के लिए। तो आप जैसे ही इसमें आप लास्ट जो टैक्स लाइबिलिटी का ऑप्शन कंप्यूटेशन शीट आ जाएगी आपके सामने, जिसमें आपका टोटल टैक्सेबल इनकम ये हो गई, टोटल डिडक्शन ये, और उसके बाद में पाँच लाख रुपए से टोटल इनकम कम हो गई। और ये टैक्स कैलकुलेट कर लेगा कि आपका टैक्स एक्चुअली ये बना जो कि पाँच लाख रुपए से कम है, इसलिए इसमें टैक्स का रिबेट मिलेगा U S eighty seven A के तहत। यहाँ पर फिर आप जैसे आपने कोई पुराना अगर एरियर उठाया है तो आप यहाँ पर क्लेम भी कर सकते हो, जिसमें फॉर्म टेन ही आपको फिलअप करना होता है। तो वो यहाँ पर अगर आपका कोई एरियर है पुराने फाइनेंशियल ईयर का तो आप यहाँ पर ऐड करते हुए नेक्स्ट करेंगे। और फिर आपका नीचे जो इसमें दिया गया है बैलेंस टैक्स आफ्टर रिलीफ है, मतलब किस किस प्रकार से है, तो वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा नीचे, ठीक है। ये आपका कंप्लीट होगा, इसको कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद में आपका टैक्स का जो कम्प्लीटली काम हो गया, अब आप इस टैक्स को वेरीफाई आपको करना है। इसको यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो, डाउनलोड का ऑप्शन सेक्शन दिखाई दे रहा है, और आप प्रोसीड भी कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे मैं प्रोसीड करूँगा, प्रोसीड के बाद में आपको यहाँ पर ये टोटल टैक्स दिखा देगा आपका कि कितना एलिजिबल है, और यहाँ से आप प्रिंट भी ले सकते हो, ठीक है, और डाउनलोड कर सकते हो। फिर आप नीचे आएंगे, इसको चेक करते हो अच्छी तरह से। अगर आप सही तरह से आपने चेक कर लिया, आपको समझ में आ जाए तो आपको इसको प्रीव्यू रिटर्न करके इसको वेरीफाई करेंगे। और अगर आप इसमें कोई गड़बड़ लग रही है तो आप रिटर्न समरी पे दोबारा चले जाएंगे। तो प्रीव्यू रिटर्न पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको कैसा शो हो रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको लास्ट में जैसे ही सबमिट करोगे तो यहाँ आपको ये इस पर चेक बॉक्स पे क्लिक करना होगा, यहाँ आपका नाम दिखाई दे जाएगा और आपके पैन नंबर, नाम वगैरह शो हो जाएंगे, ठीक है। और फिर आपको यहाँ आप सेल्फ ना करके आप किसी आपके प्रिपेयर करा रहे हो किसी दूसरे से, तो आपको यहाँ पर फिर आइडेंटिफायर का यहाँ पर डिटेल देनी होगी और फिर इसको प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद में आप तीसरे पे पहुंच जाओ कि वेरीफाई जो है आपका सबमिट का ऑप्शन, और यहाँ आने के बाद में आपके सामने ये पूरा फॉर्म आपका जो है असेसमेंट ईयर का वो आपके सामने ओपन हो जाता है और इधर ऊपर से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। इसमें आपका पूरा फॉर्म ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल्स जो है आपके सामने शो हो रही है, तो यहाँ आप देख सकते हो इसको पूरे को। हाँ, एक चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है, जो आपने मतलब फॉर्म भरते समय आपने इसको ऑप्शन ऑप्टिमाइज़ किया था कि are you optimum for new tax regime US, यानी कि आपने टैक्स रेजिम जो दो प्रकार की होगी तो न्यू लेना चाहते हो तो आप यस करते हैं उसमें, नहीं तो नो करेंगे। तो इसमें आप इसी पे आपको ध्यान रखना है, इसके हिसाब से आपको टैक्स कैलकुलेट हो रहा है। वैसे टैक्स कैलकुलेटर में आपको शो हो रहा, शो हो रहा है, तो इसको पूरा देखते हुए आप और फिर आप नीचे आके और यहाँ पर प्रोसीड टू वैलिडेशन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। प्रोसीड टू वैलिडेशन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो वैलिडेशन आपका सक्सेसफुली हो गया, नो एरर है इसमें आपको दिखाई दे रहा है, यानी आपकी जो रिटर्न फाइल हुई वो सही हुई है। फिर उसके बाद में प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे आप क्लिक कर दोगे, ठीक है। जैसे ही वेरिफिकेशन पे क्लिक करोगे तो आप इसको वेरीफाई करने के जो तरीके हैं वो आपको ई वेरीफाई नाउ अभी करना चाहते हो या फिर बाद में करना चाहते हो। इसमें जो ई वेरीफाई विद इन 120 दिन का सबमिशन के बाद में का टाइम होता है, तो आप कब करना चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और तीसरा आपका है I T R via I T R five के थ्रू आप करना चाहते हो, तो अभी तुरंत करना चाहते हैं अपन तो इसको ए, मैं चेक बॉक्स इस पर क्लिक करूँगा और वैसे ये रिकमेंडेड है, ठीक है। इसको कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू जैसे ही करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर how to want to e verify इस प्रकार से मांग रहा है ऑप्शन, यानी कि इस प्रकार से आप करना चाहते हो। तो इसमें कई प्रकार से, जैसे नीचे ई वी सी का ऑप्शन दे रखा है, इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड, जैसे नेट बैंकिंग के थ्रू, बैंक अकाउंट के थ्रू, आप डीमेट अकाउंट के थ्रू, ऑलरेडी मान लो आपके पास कोई कोड है तो, और तो सबसे मेनली जो है आपका रजिस्टर्ड नंबर पे आधार से आपको ओ टी पी लेना है, ठीक है। और तो ये आपको चूज़ करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में आपको कंटिन्यू करना है और जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपको एग्री के लिए क्लिक मांगेगा यहाँ पर, और यहाँ से जनरेट आधार से ओटीपी क्लिक कर देंगे आप, ठीक है। वो आपके पास ओटीपी आएगा, आपके सामने अभी मैं दिखा देता हूँ, ऐसे ओटीपी आएगा और ये ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करते हुए और वेरीफाई कर देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ओटीपी मेरे पास आ चुका है, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर वैलिड करूँगा, ठीक है। जैसे ही मैं वैलिड पे क्लिक करूँगा तो मैंने वैलिड पे क्लिक करना है यहाँ। तो जैसे मैं वैलिड पे क्लिक करूँगा तो वेरीफाई होने के बाद में आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा कंफर्मेशन का, यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। तो जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपका सक्सेसफुली सबमिट रिटर्न वेरीफाई हो चुका है। अब आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और डैशबोर्ड पे भी जा सकते हो। ठीक है, तो डाउनलोड के बाद में आपका एक्नॉलेजमेंट जो रिटर्न है वो इस प्रकार से आपको मिल जाता है और यहाँ आपका पूरी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगी और इधर आपका जो टोटल टैक्स पेड कितना हुआ, रिटर्न कितना होगा, रिफंड कितना होगा, वो सारा आपको दिखाई दे देगा और नीचे क्यूआर कोड आपको जनरेटेड होंगे और इसको आपको कह रहे हैं don't send to CPC Bengaluru, आपको भेजने की आवश्यकता नहीं है। जो पहले जो होता था इससे थोड़ा अलग है की बार एक्नॉलेजमेंट। इस प्रकार से आप टैक्स आईटीआर रिटर्न खुद ई फाइल कर सकते हो, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। अगर इस वीडियो में और सुधार की आवश्यकता है, अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत महसूस होती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो बनाई जा सके। थैंक यू दोस्तों।